अभी मैं आपको Gmail account में एक ऐसे फीचर के बारे में बताऊंगा जो हर एक एंड्रॉयड यूजर्स के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस फीचर की हेल्प से आप ये पता कर सकते हैं कि कहीं आपका फोन किसी ने हैक तो नहीं कर रखा, या फिर आपके फोन में कोई ऐसा एप्लीकेशन तो इंस्टॉल नहीं है जो हमारे फोन को स्पाई कर रहा है या फिर मॉनिटर कर रहा है। इसके अलावा आप ये भी पता कर सकते हैं कि आपकी अनुपस्थिति में आपके फोन में क्या-क्या चीजें देखी गई, क्या-क्या चीजें सर्च की गई, कौन-कौन सा ऐप यूज किया गया। सो इस वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा, पूरी डिटेल में आपको जानकारी दूंगा इस फीचर के रिगार्डिंग। और सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप इस फीचर को सही तरीके से इस्तेमाल करना समझ गए यानी सीख गए तो भाई आप एक मिनट में पता कर पाएंगे कि आपका फोन कहीं हैक तो नहीं है। और जब अगर आपको पता चल जाता है कि आपका फोन हैक हो चुका है तो वैसे में आपको इमीडिएटली क्या करना है इसके रिगार्डिंग भी मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। सो वीडियो को अभी ही लाइक और शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी मैं आपको दो मेथड बताऊंगा, यानी कि दो तरीका बताऊंगा जिसको फॉलो करके आप आसानी पूर्वक पता कर सकते हैं आपका फोन किसी ने हैक भी कर रखा है या फिर नहीं, और आपकी अनुपस्थिति में आपके फोन में क्या-क्या चीजें सर्च की गई, क्या-क्या चीजें देखी गई, आप आसानी से कंफर्म कर सकते हैं। ठीक है, तो बात करते हैं सबसे पहले स्टेप नंबर फर्स्ट की। उसके लिए आपको करना क्या है, अपने मोबाइल फोन में जीमेल ऐप को ओपन कर लेना है। तो जैसे ही आप जीमेल ऐप को ओपन करेंगे कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपने लोगो पर क्लिक करना है, यानी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे इस तरीके से एक पेज आ जाएगा और आपके फोन में जितने भी ईमेल आईडी लॉगिन होंगे वो सारे के सारे यहाँ पर दिख जाएंगे। तो आपको सिंपल करना क्या है, यहाँ पर गूगल अकाउंट का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से एक पेज आ जाएगा और यहाँ पर आपका ईमेल आईडी शो करेगा और नीचे में आपको कई सारे ऑप्शंस दिखेंगे जैसे home, personal information, data and privacy. तो आपको सिंपल डाटा एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा वेब एंड ऐप एक्टिविटी और यहाँ पर लोकेशन हिस्ट्री, इसके अलावा यूट्यूब हिस्ट्री का ऑप्शन दिख जाएगा। तो देखिए यहीं पर आपको जस्ट नीचे में एक ऑप्शन दिखेगा my activity. आप सिंपल my activity पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद इस तरीके से एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर सारी चीजें दिखाई जाएगी जो आपके फोन में सर्च की गई है। यहाँ पर देखिए आज के डेट में मैंने YouTube पर इस वीडियो को वॉच किया है, आप लाइव देख सकते हैं। और साथ ही आपको ये भी दिखा दिया जाएगा कि टाइम भी इतना बजकर इतना मिनट पर, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये बता दिया जाएगा कि टुडे यानी कि आज के डेट में चार बजकर चौबीस मिनट पर YouTube को मैंने प्ले किया, ठीक है, और YouTube पर इस वीडियो को वॉच किया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इतना ही नहीं, आप बैक आ जाइए और भी काफी सारी चीजें, जैसे देखिए ये वीडियो वॉच की गई, इस वीडियो को वॉच किया गया, ठीक है, और सर्च किया गया, ये भी आपको दिख सकता है। मतलब कि YouTube पर आप जो भी कुछ सर्च करेंगे वो भी आपको यहाँ पर दिखेगा।
इसके अलावा नीचे आ जाइए, और भी काफी सारी चीजें हैं। अगर आप ज्यादा यूट्यूब इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर दिख जाएगा। इसके अलावा बैक आ जाइए, यहाँ पर नीचे आ जाइए, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन भी आएगा तो उसका भी यहाँ पर रिजल्ट शो करेगा। ओके, उसके बाद आप और नीचे आइए तो यहाँ पर देखिए आपने जो भी गूगल में सर्च कर रखा होगा वो भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा और कौन कौन सा ऐप आपने यूज किया है वो भी आपको यहाँ पर दिखा दिया जाता है, ठीक है। तो अगर आपके फोन में कोई ऐसा पर्सन है जो वीडियो आपकी अनुपस्थिति में ऐसा वैसा वीडियो देखता है तो यहाँ पर आपको पता चल जाएगा देखने के बाद, या फिर गूगल में जाकर के, क्रोम में जाकर के कुछ भी चीजें सर्च करता है। जैसे देखिए मैंने कल सर्च किया था मोदी जी न्यूज, कुछ इस तरीके से चेक करने के लिए, तो यहाँ पर देखिए तीन बजकर इक्यावन मिनट पर सर्च किया गया था। डिटेल्स पर क्लिक कीजिए तो आपको पता चल जाएगा यस्टरडे तीन बजकर इक्यावन मिनट पर सर्च किया गया था और इस डिवाइस में Oppo Reno ten five five G, ठीक है ना, based on your past activity. तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हैं कि आपके फोन में क्या चीजें देखी गई, क्या क्या चीजें सर्च की गई। यहाँ पर पूरा डिटेल्स आ जाएगा और कितने बजे किया गया वो सब कुछ भी यहाँ पर आपको दिख जाएगा, ठीक है ना। इतना ही नहीं, जब आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये भी दिखा दिया जाएगा कि कौन कौन सा ऐप यूज किया गया है, ठीक है। यहाँ पर एक पॉइंट मैं आपको क्लियर कर दूं, अगर आप किसी भी ऐप को यूज करते हैं अपने फोन में या फिर कोई हैकर्स के द्वारा आपके फोन में एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर दिया जाता है और उसे बैकग्राउंड में रन करवाया जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर अपडेट होने में थोड़ा सा वक्त लगता है, तो आप वेट कीजिएगा तो आपको दिखेगा। जैसे देखिए यहाँ पर YouTube studio को मैंने यूज किया चार बजकर चालीस मिनट पर और ये कब का है आप डिटेल्स पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं, यस्टरडे चार बजकर चालीस मिनट पर, ठीक है ना, और ओप्पो मॉडल नंबर आपको दिख जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर ट्रू कॉलर ऐप को यूज किया गया चार बजकर तैंतालीस मिनट पर और योनो एस बी आई को भी यूज किया गया, ठीक है। यहाँ पर देखिए पिक्चर एडिटर है, यानी कि पिक्सल लैब को मैंने यूज किया था, तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा। तो सारा डिटेल्स आपको दिख जाएगा कौन सा ऐप आपने कब यूज किया था, किस दिन यूज किया था, ठीक है, और आपके फोन में क्या क्या चीजें सर्च की गई थी, यहाँ पर सब कुछ डिटेल में दिख जाएगा। तो एक तो ये स्टेप है, आसानी पूर्वक आप पता लगा सकते हैं। लेकिन इतना लंबा प्रोसेस अगर आप नहीं करना चाहते तो आप सिंपल क्या कीजिए, अपने मोबाइल फोन में क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आप लोग सर्च बार में टाइप कीजिए माई एक्टिविटी, ठीक है, my activity dot Google dot com ऐसा करके सर्च कीजिए तो आपके सामने इस तरीके से एक पेज आ जाएगा और यहाँ पर आपको my activity का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे अगेन आप उसी सेम पेज पर आ जाएंगे, लेकिन आपको ज्यादा प्रोसेस करना नहीं पड़ेगा। और नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर देखिए सारी डिटेल्स आपके सामने आ जाएगी। जो भी आप कुछ सर्च करेंगे या फिर ऐप यूज करेंगे वो सारा डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा।
तो इससे ये कंफर्म हो जाएगा कि आपका फोन कहीं किसी ने हैक तो नहीं कर रखा है, क्योंकि हो सकता है आपके फोन में कोई ऐसा ऐप इंस्टॉल हो रखा होगा जो आपको स्पाई कर रहा होगा, आपके फोन को मॉनिटर कर रहा होगा, लेकिन आपको पता नहीं चल रहा है। तो यहाँ पर आकर के चेक कर सकते हैं उन सारी एक्टिविटी को जो उस थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के थ्रू किया जा रहा है या फिर आपकी अनुपस्थिति में आपके फोन में किया जा रहा है। तो वो सारा एक्टिविटी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और आप आसानी से कंफर्म हो सकते हैं कि आपका फोन किसी ने हैक कर भी लिया है या नहीं, या फिर कौन कौन सी चीजें यूज की गई है हमारी अनुपस्थिति में, मेरे फोन में क्या क्या चीजें सर्च की गई है। और इससे आप अपने बच्चों के फोन में भी पता लगा सकते हैं कि हमारा बच्चा क्या क्या मोबाइल फोन में करते रहता है, ठीक है ना। अब मान लीजिए अगर आपको पता चल जाता है कि आपके फोन में कोई अननोन एप्लीकेशन है, ठीक है, या फिर कोई ऐसा एप्लीकेशन है जो आपके फोन को मॉनिटर कर रहा है, यानी कि कुल मिलाकर के ये पता चल जाता है कि आपका Phone Hack हो चुका है, तो आप क्या करोगे? तो भाई इमीडिएटली आपको अपने फोन को रीसेट कर देना है। जी हाँ, देखिए यहाँ पर आपको सेटिंग्स को ओपन करना है अपने फोन में और यहाँ पर आपको सर्च करना है रीसेट। तो जैसे ही आप रीसेट करेंगे एक ऑप्शन आपको आ जाएगा रीसेट फोन का, इस पर आप क्लिक कीजिए और इरेज ऑल डाटा पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप अपना पासवर्ड इनपुट कर दीजिए और यहाँ पर इरेज डाटा का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। बस आपके फोन में जो भी स्पाई ऐप होंगे जो मॉनिटर कर रहे होंगे आपके फोन को, या फिर कोई भी इलीगल लिंक पर क्लिक करने से आपके फोन में प्रॉब्लम आई होगी, वो सब कुछ खत्म हो जाएगा। और उसके बाद अगेन आप अपने फोन को सही तरीके से सेटअप कर लीजिए तो आप सिक्योर हो जाओ। मुझे उम्मीद है दोस्त इस वीडियो को देखने के बाद आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा और अब आप लोग आसानी पूर्वक पता कर पाएंगे कि आपका फोन कहीं किसी ने हैक तो नहीं कर रखा है। इस वीडियो से अगर आपको कुछ सीखने को मिला है तो लाइक और शेयर कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। और अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का डाउट है, कंफ्यूजन है, तो आप मुझे नीचे कमेंट कर दीजिए।